पिछले कुछ समय से इंसानी जानें तो कोविड पैंडमिक की वजह से खतरे में रही, लेकिन इसके साथ साथ बिजनेस और इकोनॉमी को भी काफ़ी धचका लगा है। कोरोना की फर्स्ट और सेकेंड वेव ने जहां कई कीमती जानें ली है, वहीं इसकी वजह से लगे लॉकडाउन से कई लोगों की नौकरियां चली गई, बिजनेस पर गहरा असर पड़ा और इकोनॉमी पर तो इसका बहुत ही प्रभाव पड़ा है, जिसकी वजह से चारों तरफ परेशानी का माहौल बना हुआ है। इस बात को ध्यान में रखते हुए केंद्रीय सरकार, jammu kashmir सरकार और हम खासकर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इस बात पर जोर दिया है कि लाइफ सेव करने के साथ साथ हमें लाइवलीहुड को भी प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है। इस संदर्भ में JK news today बहुत से प्रोग्राम करता आया है। आज हमारे श्रीनगर से कॉरस्पॉन्डेंट फिरदौस इलाही ने kashmir के chamber of commerce and industries के प्रेसिडेंट शेख आशिक जी से बात की है। तो आइए सुनते हैं उनका क्या कहना है save life and protect livelihood पर।
कि हर एक कोशिश कर रहा है कि अपने तरीके से वो कैसा अपना रोज़मर्रा का काम चलाए। अब देखिए पीछे जो दो ढाई महीने रहा पूरा ही बंद रहा, पैथेटिक सिचुएशन हमारी रही। जो भी बिज़नेस के साथ रिलेटेड, वो छोटा सा दुकानदार हो, ट्रांसपोर्ट हो, हर ने एक ने सफ़र किया है। तो इस जब भी हम इस बारे में बात करते हैं कि सफ़र जो है, सफरिंग्स जो है लोगों की पिछले दो तीन साल से वो बढ़ ही रही है। और हमने ये पहले भी कहा है और आज भी कहते हैं, रेस्ट ऑफ india में अगर दो लॉकडाउन देखे लोगों ने, हमने तीसरे साल कंटिन्यूसली तीन साल ये हमारा है लॉकडाउन जो हमने देखा, ये प्रोलॉन्ग पीरियड।
यानी यहाँ प्रोलॉन्ग चला ये
और पहला जो था वो पाँच छः महीने का कंटिन्यूसली था और वो हम निकल ही रहे थे उससे कि दूसरा हमने फेस किया। विद the result क्या हो गया, फिफ्थ अगस्त 2019 से अभी तक हम जब कंपाइल करते हैं तो almost we lost businesses of around 50,000 crores, which is almost around 20% more in all the sectors.
in all sectors.
और देखिए जब भी हम ये बात करते हैं, ये सिर्फ इसका मतलब है कि डायरेक्टली आपका एम्प्लॉयमेंट इम्पैक्ट हो जाता है। जितने भी हमारे बेरोज़गार लोग हो जाते हैं उनका सोचना पड़ता है कि कैसे हम इनको करेंगे। आज जब हम लाइवलीहुड की फ़िक्र करते हैं तो ये हमारा कंसर्न पहले डे वन से था कि जब भी बिजनेस सफ़र करते हैं तो ये एक बिजनेस नहीं, ये पूरी एक सोसाइटी सफ़र करती है। आप देखिए पचास हज़ार करोड़ का बिजनेसेस के साथ कितने लोग एंगेज हो जाएं। आप देखिए हम टूरिज़्म इंडस्ट्री की बात करें, पिछले दो तीन साल में हमारे टूरिज़्म वालों ने दो तीन महीने देखे होंगे वो विंटर सेशन के। अब हमारा हैंडीक्राफ्ट सेक्टर देखिए, चालीस से पचास percent officially it is endorsed, हमारा हैंडीक्राफ्ट एक्सपोर्ट डिक्लाइन पे है।
अब ये जब डिक्लाइन फिगर्स आ जाते हैं तो आपके सामने सीधा पता चलना चाहिए कि हमारा जो लोग एंगेज थे इसके साथ, जो ये काम करते थे, वो सफ़र कर रहे हैं क्योंकि उनके पास काम नहीं है। तो बेरोज़गारी बढ़ना हमारे लिए एक कंसर्न है और वक्तन फ़वक्तन हमने ये गवर्नमेंट के सामने रखी है बात कि इसको टैप करने के लिए एक बेल आउट पैकेज की ज़रूरत है। देखिए, एक normal situation world over face Covid कर रहा है, बट लोगों को ये अंडरस्टैंड करना होगा कि kashmir की सिचुएशन जो है ये पिछले 20-30 साल से कैसे सफ़र कर रहे हैं और फिर भी अपने बिजनेस को चला रहे हैं। तो अगर ये बिज़नेस चला रहे हैं, मगर ये जो 2-3 साल से अभी सिचुएशन हमारे पास है, कोई भी सस्टेन नहीं कर पाएगा इस तरीके से। तो Hand Holding की ज़रूरत है और एक कॉम्प्रिहेंसिव फाइनेंशियल पैकेज की ज़रूरत है। आजकल आप देखें दुकानें खुली हैं, दुकानों में माल नहीं है, कस्टमर्स नहीं है, बाइंग पावर जो लोगों का मैंने देखा, हम अपने घरों की बात करते हैं, जो एसेंशियल आइटम है वही लाते हैं लोग।
कस्टमर्स नहीं है।
आजकल आप देखें वो सैर तफरी का माहौल नहीं है और समर्स में अक्सर हम देखते थे लोग बेचारे करेंगे क्या, मतलब एवेन्यूज़ जो रेवेन्यू है वो बहुत कम हो गई।
आपने अभी लॉस की बात की तो आपने कुल मिलाकर यानी कि फ्रॉम ऑल दैट कॉर्नर्स करोड़ों में ये लॉस है। सबसे जो ज़्यादा नुकसान है वो किस सेक्टर में हुआ है?
देखिए, यकीन मान लीजिए हम नाम लेते हैं तो tourism is the at the face, नहीं बिगेस्ट नहीं है, हॉर्टिकल्चर है हमारा, बट जब हमारा फेस ऑफ टूरिज़्म होता है तो tourism was the first victim.
Biggest industry in Kashmir.
इसी तरह हम कहेंगे फिर बाकी सेक्टर्स हैं, हर सेक्टर ने सफ़र किया है। हमारे आईटी सेक्टर जो हमारा था, आज से चार साल पहले जो पोजीशन थी आईटी सेक्टर की, आज वो नहीं है। मतलब हैंडीक्राफ्ट जो हमारा एक्सपोर्ट, मतलब this is the only revenue generate, foreign exchange revenue generation for our state. तो अब हमने ये भी इसमें भी प्रपोजल दिए हैं। अभी आप देखिए हमारी रिसेंटली मीटिंग हो गई, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी कमिश्नर है हमारे इंडस्ट्रीज़ के, उनको हमने दिया है कि कारपेट विलेज एक अडॉप्ट किया जाए। देखिए सुंबल सोनावारी है, क्यों ना मैन्युफैक्चरर और एक्सपोर्टरों को उधर एक ऑलरेडी आइडेंटिफाइड लैंड है। जब एक कारपेट विलेज आप आइडेंटिफाई करें, आप कारपेट सिटी बोलें आप, जहां आपके पास कारीगर वीवर्स हैं, let exporters and manufacturers you know approach those people and install their जो भी एक एक बहुत अच्छी एक कारपेट विलेज जिसको आप मॉडल विलेज बता सकते हैं, ऐसी कुछ हमने तजवीज़ दिए हैं। इंशाल्लाह हम पूरी उम्मीद है कि आने वाले दिनों में हम इसी पे काम करेंगे और आप देखेंगे कि ये जो हमारा डिक्लाइन फिगर्स हैं, हम कोशिश करेंगे कि इसको वापस ट्रैक पे लाने की कोशिश करें।
बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए।